हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel PK smart GK में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Current Affairs का टॉपिक वर्तमान में कौन क्या है, अर्थात जो October अपडेट आई है उसके बारे में हम बात करने वाले हैं। इससे रिलेटेड हम 25 plus most important question answer देखेंगे, जहां से एग्जाम में हर बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आपको वीडियो कंप्लीट देखना है बिना स्किप किए। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। प्लीज़ वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय वायुसेना के नए प्रमुख कौन बने हैं? ऑप्शन है संजय शर्मा, अजय त्यागी, विवेक राम चौधरी या फिर सुनील अरोड़ा। तो फ्रेंड्स, इसका करेक्ट आंसर होगा option number C, Vivek Ram Chaudhari, जो कि भारतीय वायुसेना के नए प्रमुख बने हैं। फ्रेंड्स, वायुसेना की बात की जाए तो इसकी स्थापना हुई 8 October 1932 में। मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। 8 October की इसकी स्थापना हुई, इसीलिए वायुसेना दिवस 8 October को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारतीय वायुसेना के नए उप प्रमुख कौन बने हैं? ऑप्शन है विवेक राम चौधरी, संदीप सिंह, आर के एस भदौरिया या फिर वीरेंद्र पठानिया। तो फ्रेंड्स, इसका करेक्ट आंसर होगा option number B, Sandeep Chaudhary, जो कि भारतीय वायुसेना के नए उप प्रमुख बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ के नए महानिदेशक डीजी कौन बने हैं? ऑप्शन है राकेश अस्थाना, पंकज कुमार सिन्हा, बालाजी बालाजी श्रीवास्तव या फिर संजय अरोड़ा। तो इसका करेक्ट आंसर होगा option number B, Pankaj Kumar Singh, जो कि सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ के नए महानिदेशक बनाए गए हैं। फ्रेंड्स, बीएसएफ की बात की जाए तो इसकी स्थापना 1 दिसंबर 1965 को हुई थी। मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है और इसका लोगो मोटिव है जीवन पर्यंत कर्तव्य, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आर्थिक विकास संस्थान आईईजी का ना आईईजी का नए अध्यक्ष किसे बनाया गया है? ऑप्शन है नंद किशोर सिंह को, राजेंद्र पाल को, सुनील अरोड़ा को या फिर मनमोहन सिंह को। तो इसका करेक्ट आंसर है option number A, Nand Kishore Singh को। आर्थिक विकास संस्थान आईईजी के नए अध्यक्ष बनाए गए हैं नंद किशोर सिंह। अब आईईजी के बारे में देखेंगे हम, इसमें पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष एन के सिंह को आर्थिक विकास संस्थान का अध्यक्ष चुना गया है। पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष एन के सिंह को आर्थिक विकास संस्था का अध्यक्ष चुना गया है। इन्होंने पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह के पद पर स्थान प्राप्त किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत तिब्बत सीमा पुलिस बल आईटीबीपी के नए महानिदेशक कौन बने हैं? ऑप्शन है राकेश भदौरिया, संजय अरोड़ा, पंकज कुमार सिंह या फिर नासिर कमल। तो इसका करेक्ट आंसर होगा option number B, Sanjay Arora, जो कि भारतीय तिब्बत सीमा पुलिस बल पुलिस बल आईटीबीपी के नए महानिदेशक बनाए गए हैं। आईटीबीपी की बात करें तो इसकी स्थापना 24 October उन्नीस सौ बासठ में हुई। मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। इसके डायरेक्टर जनरल है सुनील अरोड़ा और इसका लोगो या मोटिव है शौर्य, दृढ़ता, क्रमनिष्ठता, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल सीआरपीएफ के नए महानिदेशक कौन बने हैं? ऑप्शन है M A Ganapati, Anand Prakash Maheshwari, Tarun Kumar, Kuldeep Singh. तो फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर होगा option number D, Kuldeep Singh बनाए गए हैं। आज सीआरपीएफ की बात की जाए तो इसकी स्थापना 27 जुलाई उन्नीस सौ उनचालीस को हुई। मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। महानिदेशक है कुलदीप सिंह और महानिरीक्षक है पी एस रानीपसे। इसका लोगो या मोटिव है सेवा और निष्ठा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है किस भारतीय को संयुक्त राष्ट्र में महिला प्रवक्ता नियुक्त किया गया है? ऑप्शन है जोशा अग्रवाल, मानुषी सिंह, मीनल कुमारी या फिर उज्ज्वला कपूर। तो फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर होगा option number A, Josa Agarwal को। जोशा अग्रवाल को भारतीय संयुक्त राष्ट्र में महिला प्रवक्ता नियुक्त किया गया है। फ्रेंड्स एयर इंडिया की पायलट कैप्टन है जोशा अग्रवाल, जिसे संयुक्त राष्ट्र में महिला प्रवक्ता नियुक्त किया गया है। आपको याद रखना एयर इंडिया पायलट की कैप्टन है जोया अग्रवाल। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय महिला आयोग की फिर से किसे अध्यक्ष बनाया गया है? ऑप्शन है कमला सलारिया, रेखा शर्मा, आयुषी मित्तल या फिर रेखा मेनन। तो फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर है option number B, Rekha Sharma को। अब एनसीडब्ल्यू, एनसीडब्ल्यू क्या है? नेशनल कमीशन फॉर वुमेन। राष्ट्रीय महिला आयोग को बोलते हैं एनसीडब्ल्यू, अर्थात नेशनल कमीशन फॉर वुमेन। केंद्र सरकार ने रेखा शर्मा को तीन साल के एक अन्य कार्यकाल के लिए नियुक्त किया गया है। Next question, national cadet corps NCC के नए महानिदेशक कौन बने हैं? ऑप्शन है कुलदीप सिंह, वीरेंद्र पठा, वीरेंद्र पठानिया, अमनदीप भल्ला या फिर गुरबीर पाल सिंह। तो इसका करेक्ट आंसर है option number D, Gurbir, Gurbir Pal Singh को नेशनल कैडेट कोर एनसीसी के नए महानिदेशक पद पर नियुक्त किया है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है लेफ्टिनेंट जनरल गुलबीर सिंह, गुलबीर सिंह को नेशनल कैडेट कोर के चौंतीसवें महानिदेशक बनाया गया है। कौन से? चौंतीसवें नंबर की। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत के पहले chief of defence staff CDS कौन बने हैं? ऑप्शन है सुरेश पटेल, अजय नारायण, किशन पटेल या फिर बिपिन रावत। तो इसका करेक्ट आंसर है option number D, Bipin Rawat, जिन्हें chief of defence CDS पद पर नियुक्त किया है। फ्रेंड्स प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसी साल 15 अगस्त को, कब? 15 अगस्त को लाल किले की चीर प्राची से देश के तीनों सेनाओं के प्रमुख तालमेल को और बेहतर बनाने के लिए चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी सीडीएस का नया पद सृजन किया। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है press trust of India PTI के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? ऑप्शन है महेश भट्ट, मंजीत मल, अविक सरकार या फिर अजित अरोड़ा। तो इसका करेक्ट आंसर है option number C, Avik, Avik Sarkar है, उन्हें press trust of India PTI के नए नए अध्यक्ष बनाए गए हैं। अब पीटीआई की बात करें तो इसकी स्थापना 27 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हुई। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है और इसका अध्यक्ष, इसके अध्यक्ष है अविक सरकार। नेक्स्ट क्वेश्चन, नागरिक उड्डयन मंत्रालय के नए सचिव कौन बने हैं? ऑप्शन है राजीव बंसल, अशोक मेहता, विनय महाजन या फिर अमित सलारिया। तो इसका राइट आंसर है option number A, Rajiv Bansal, जिन्हें नागरिक उड्डयन मंत्रालय के नए सचिव बनाए गए हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वर्तमान समय में राजीव बंसल एयर इंडिया के अध्यक्ष एवं प्रबंधक निदेशक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, National Rifle Association of India N R A I के फिर से अध्यक्ष कौन बने हैं? ऑप्शन है संजय बंसल, रानिंदर सिंह, अजय पाल या फिर संजय शर्मा। तो इसका राइट आंसर है option number B, Raninder Singh. National Rifle Association N R I N R A I के नए अध्यक्ष है रानिंदर सिंह, फिर से इन्हीं को ही बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट हमारा फोर्टी नंबर फोर्टी नंबर का क्वेश्चन है, पंजाब के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? ऑप्शन है रणजीत सिंह चन्नी, नवजोत सिंह सिद्धू, अमरिंदर सिंह या फिर प्रकाश सिंह बादल। तो इसका राइट आंसर है option number A, Charanjit Singh Channi को पंजाब के नए मुख्यमंत्री बनाया गया है। इन्होंने कैप्टन अमरिंदर सिंह की जगह ली है। किसकी? अमरिंदर सिंह की। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, गुजरात के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? ऑप्शन है भूपेंद्र पटेल, संजीव बंसल, अजय त्यागी या फिर मोहन बंसल। तो इसका राइट आंसर होगा option number A, Bhupendra Patel है वो गुजरात के नए मुख्यमंत्री बनाए गए हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, भूपेंद्र पटेल ने किसका स्थान लिया है? भूपेंद्र पटेल ने विजय रूपाणी का स्थान लिया है, गुजरात के सत्रहवें मुख्यमंत्री बने हैं और पार्टी क्या थी? बीजेपी की। नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्सटीन का क्वेश्चन है, राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? ऑप्शन है गुरमीत सिंह, मनमोहन सिंह, सुरजीत सिंह सोढ़ी या फिर सरदार इकबाल सिंह। तो इसका राइट आंसर होगा option number D, Sardar Iqbal Singh, जिन्हें राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के नए अध्यक्ष बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तमिलनाडु के नए राज्यपाल कौन बने हैं? ऑप्शन है बेबी रानी मौर्य, आर एन रवि, जगदीश मुखी या फिर बनवारी लाल पुरोहित। तो इसका करेक्ट आंसर होगा option number B, R N Ravi को तमिलनाडु के नए राज्यपाल बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टॉप टीवी पार्टनरशिप बोर्ड के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? ऑप्शन है मनसुख मांडविया, विजय विजय रूपाणी, अजय त्यागी या फिर अजीत डोभाल। तो इसका करेक्ट आंसर है option number A, Mansukh Mandaviya है, उनको स्टॉप टीवी पार्टनरशिप बोर्ड के नए अध्यक्ष बनाए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा नाइनटीन का, उत्तराखंड के नए राज्यपाल कौन बने हैं? ऑप्शन है बेबी रानी मौर्य, गुरमीत सिंह, बनवारी लाल पुरोहित या फिर जगदीश मुखी। तो इसका राइट आंसर होगा option number B, Gurmeet Singh जो है इनको उत्तराखंड के नए राज्यपाल बनाया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सहकारिता मंत्रालय के संयुक्त सचिव कौन बने हैं? ऑप्शन है आरिफ मोहम्मद, राजेश मिश्रा, मिनल गुप्ता या फिर अभय कुमार। तो इसका करेक्ट आंसर होगा option number D, Abhay Kumar जो है इनको सहकारिता मंत्रालय के संयुक्त सचिव बनाए, बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इस मंत्रालय का गठन हाल ही में देश में सहकारिता आंदोलन को मजबूत करने के लिए करने के उद्देश्य से किया गया है। अभय कुमार की नियुक्ति पीएम नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता वाली कैबिनेट समिति ने मंजूरी दी है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के लेखा महानियंत्रक अर्थात सीजीए कौन बने हैं? ऑप्शन है अजय पटेल, आशुतोष शर्मा, दीपक दास या फिर सोया रॉय। तो इसका करेक्ट आंसर है option number C, Deepak Das जो है इनको भारत के लेखा महानियंत्रक महानियंत्रक सीजीए पद पर नियुक्त किया है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सीजीए कंट्रोलर, सीजीए की फुल फॉर्म होती है controller general of accounts. Deepak Das Bharat के 25वें महानियंत्रक बने हैं। ऐसा पूछा जा सकता है कि दीपक दास जो है भारत के कितने कौन से नंबर के महानियंत्रक परीक्षक हैं, तो आपका राइट आंसर होना चाहिए 25 नंबर के। दीपक दास सोया रॉय का स्थान लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है 22 का, कर्नाटक के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? ऑप्शन है बसवराज बोम्मई, अशोक गहलोत, प्रेम सिंह तमांग या फिर why we Reddy. तो इसका राइट आंसर होगा option number A, Basavaraj Bommai. Basavaraj Bommai को कर्नाटक के नए मुख्यमंत्री बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे लोकसभा का नया महासचिव नियुक्त किया गया है? ऑप्शन है उत्पल कुमार, विकास गुप्ता, गंगाधर राव या फिर बी मुरलीधर, बी मुरलीधरन। तो आपका राइट आंसर है option number A, Utpal Kumar जो है इन्हें लोकसभा के नए महासचिव नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यसभा के नए महासचिव कौन बने हैं? ऑप्शन है दीपक वर्मा, सुनील अरोड़ा, रमन भल्ला या फिर पीपी के रामचार्युलू। तो इसका राइट आंसर होगा option number D, PP K Ramacharyulu जो है इनको राज्यसभा के नए महासचिव बनाए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 25 नंबर का, राज्यसभा के उपसभापति फिर से कौन बने हैं? ऑप्शन है आदित्य पुरी, हरिवंश नारायण सिंह, अजय सक्सेना या फिर समीर कुमार खर्रे। तो इसका करेक्ट आंसर होगा option number B, Harivansh Narayan Singh है, इनको राज्यसभा के उस उपसभापति बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, भारतीय महिला फुटबॉल टीम के नए कोच कौन बने हैं? ऑप्शन है थॉमस डेनवी, रोहन शास्त्री, थॉमस बॉक या फिर जॉन स्मिथ। तो इसका करेक्ट आंसर होगा option number A, Thomas Dennerby है, ये भारतीय महिला फुटबॉल टीम के नए कोच बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो के नए महानिदेशक कौन बने हैं? ऑप्शन है नासिर कमल, मलिक हुसैन, रमेश सिप्पी या फिर आदर्श शशिपरी। तो इसका करेक्ट आंसर होगा option number A, Nasir Kamal, जो कि नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो के नए महानिदेशक बनाए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय उद्योग परिसंघ सीआईआई के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? ऑप्शन है राम जाखड़, सुमित्रा महाजन, ओम बिरला या फिर टीवी नरेंद्रन। तो इसका करेक्ट आंसर होगा option number D, TV Narendran है। इनको भारतीय उद्योग परिसंघ सीआईआई के नए अध्यक्ष पद पर चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है उनतीस नंबर का, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग एनएच एनएचआरसी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? ऑप्शन है अरुण कुमार मिश्रा, अरुण कुमार गोस्वामी, राजेश्वर राव या फिर मीना कुमारी। तो इसका करेक्ट आंसर होगा option number A, Arun Kumar Mishra, जो जिन्हें राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग एनएचआरसी के नए अध्यक्ष पद पर नियुक्त किया है। एनएचआरसी की बात करें तो एनएचआरसी की स्थापना हुई 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे में। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। अध्यक्ष है अरुण कुमार मिश्रा और इसका लोगो या मोटिव है सर्वे भवन्तु सुखिनः है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हमारा नेक्स्ट और आखिरी क्वेश्चन है, भारतीय महिला क्रिकेट टीम के नए कोच कौन बने हैं? इससे पहले आपको पूछा गया था भारतीय महिला फुटबॉल टीम के नए नए कोच कौन बने हैं। अब पूछा गया है भारतीय महिला क्रिकेट टीम के नए कोच कौन बने हैं। तो ऑप्शन है रमेश पवार, मिताली राज, विराट कोहली या फिर एम एस धोनी। तो इसका करेक्ट आंसर होगा option number A, Ramesh Pawar, जिन्हें भारतीय महिला क्रिकेट टीम के नया कोच बनाया गया है। तो फ्रेंड्स, ये थे आज के हमारे थर्टी क्वेश्चन वर्तमान में कौन क्या है इस टॉपिक पर। तो यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में बहुत सी बार पूछे जाते हैं, तो आपको इनको अच्छे से देखना है। और यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए और अपने सभी दोस्त जो स्टडी करते हैं उनके साथ शेयर कर दीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।